जब इस प्रकृती की स्रिष्टी हुई, तब इस संसार में सभी लोगों के लिए एक सुखमय और संपन्न जीवन जीने के लिए प्रियाप्त मात्रा में साधन और संपदा थी। लेकिन आज वास्तविक्ता ये है कि आज के इस प्रतियुगिता से भरे हुए युग में एक सफल, सुखी और संतुष्ट जीवन केवल धनी लोग ही जी सकते हैं। इस परिस्थिती में अगर हम देखें कि क्या कोई ऐसा रास्ता है जिससे कोई व्यक्ती केवल सही दिशा में इमानदारी से महनत कर संसार के सभी सुखों को अनुभाव कर सकता है तो हमें निराशा जनक जवाब ही मिलता है। लेकिन हाँ इसे हासिल करने के लिए एक रास्ता है जो हमारे लिए आशा की किरन है और वो है नेट वर्क मार्केटिंग। इस अद्बुद बिजनस मौडल को सबसे पहले सन 1930 में डॉक्टर काल रंबर्ग ने अपने दुआरा तैयार किये कुछ नए फूड सप्लिमेंट प्रोडक्ट्स को अपने ग्रहा को तक पहुँचाने के लिए मार्केटिंग के परम परागत तरीकों के बदले इस नए तरी के से कोशिश की इस प्रकार बिजनस करने का ये नया तरीका सबसे पहले यूएसे में प्रारंब हुआ और कुछ कमपनियों ने इस नए तरीके के मार्केटिंग को अपनाते हुए अपने कुछ चुनिंदा क्वालिटी प्रोडक्ट्स को अपने ग्रहा को तक सीधा पहुँ और सिसंतुष्ट ग्रहकों ने इनका विज्ञापन खुद करके अपने दोस्तों और रिष्टेदारों को इंटर्ड्यूस किया। व्यापार करने के इस नए तरीके के इस्तमाल से इससे जुड़े डिस्टिब्यूटर्स को उनकी अपेक्षा से अधीक लाब मिला और दु अपने परिवार के साथ सभी सुखों का आनंद उठा रहा है। केवल यही नहीं बहुत सारे अन्य लोग भी इस वियापार में काम्याब हुए हैं। और इसके खासियत यह है कि इसमें अधिकतर महिलाएं हैं। यह बिजनिस मॉडल अस्तित्तों में आने के लगभग पचास सालों के बाद भारत में पहली बार सन 1996 में प्रवेश हुआ। शुरुआत के समय में भारतियों ने बड़ी आशा की दृष्टी से इसे देखा। जब कुछ भारतिये और बहुदेश्य कमपनियों ने इसे भारत में शुरू किया तो कई लोग इस वियापार से इस आशा के साथ जुड़े कि उनके जीवन में बहार आ जाएगी। भले ही इन कमपनियों के प्रोडक्ट्स अच्छी क्वालिटी के थे लेकिन उनके कीमतें अधिक होने के कारण साधारन लोग उने खरीद कर निरंतर उपयोग नहीं कर सकते थे और उनका टार्गेट अधिक होता था जब लोग इसमें सफल नहीं हो पाए तो उनमें निराश इस दोरान कुछ स्वार्थी कमपनियों में घलत मैंशा से इन परिस्थितियों का फायदा उठाने के लिए बिना किसी व्यवाहारे प्रोडक्ट्स के कहा कि सिर्फ लोगों को जोड़ना काफी है और सिर्फ पैसों के आधार पर इस व्यापार में पैसों के उलट फेर से ल प्रोडक्ट्स पर आधारित व्यापार में भी लोगों ने अपने नच्छू पाने वाले उंचे टार्गेट को पूरा करने के लिए बिना चाहे और बिना आवशकता के महेंगे प्रोडक्ट्स को खरीद कर निवेश किया और उन्हें भी नुकसान उठाना पड़ा इन सब नकारात्मक बातों के कारण नेटवर्क मार्केटिंग का अच्छा खासा नाम बदनाम हो गया आर्थिक विशेशक्ये 2000 से 2008 के समय को नेटवर्क मार्केटिंग का काला काल कहते हैं निराशा से भरे अंदकार के सकाल में सन 2004 में सिर्फ दो प्रड़क्स छे डिस्ट्रिबूटर्स और दो आफिस के साथ एक भारती कमपनी का बिना किसी शोर गुल के उदे हुआ और वो है अपना वेस्टीज इस कमपनी में जब कोई नया डिस्ट्रिबूटर के तौर पर जुड़ता है तो जोईनिंग के लिए कोई फीस नहीं, नो रिनिवल और एक अदबुत्र क्यूमिलेटिव स्कीम जो उनके मासिक बिजनेस पर आधारित है और नियम इतने सरल और स्पश की एक सामानी वेक्ती भी पूरी तरह सफल हो सकता है तब बड़ी कमपनियों ने इसे तुच्छ दृष्टी से एक छोट इसे जुगनु की तरह देखा लेकिन इस संगठन के प्रमुक्ष्री गौतम बाली जी के इस क्षेतर में अपना 19 सालों का तजरुबा दूर गामी और स्पश्ट दृष्टी डिस्ट्रिबूटर्स की सफलता पर केंदरित बिजनस स्कीम्स वोल्ल क्लास प्रोड़क्ट्स कम कीमतों में जिसे सामानी व्यक्ति भी निरंतर खरीद कर उपयोग कर सके और अपने बेहिचक और सटीक निर्णयों और अर्चनों को पार करने के क्षमता से जैसा कि कहवत है बीज भूने वाला सो सकता है लेकिन बीज नहीं ठीक वैसे ही पांस सालों के कम समय में ही बड़ी सफलता प्राप्त की इसमें सबसे बड़ी बात ये है कि इस व्यापार से जुड़ने वाले किसी एक व्यक्ति को भी कोई नुकसान नहीं हुआ इस कारण लोगों के बीच इसका विश्वास बढ़ता गया और सफलताओं की चोटियों को छूता गया इसकी इस कामियावी को ताकने वाली बड़ी कमपनियों के होश उड़ गए पिछले बारा सालों से विश्टिज लगातार सफलता की सीड़ियां चड़ते हुए आगे बढ़ रहा है और सफलता भी इतनी जितनी दुनिया में किसी और कमपनी में नहीं साल भर साल 135 पतिशत की व्रिधिदर इस निरंतर बड़स से व्यापार जगत की नामी कमपनियां जैसे एपल, गूगल, फेस्बुक, आईबिम भी अचंबे में हैं कामियाबी की इस रफ्तार को देख कर वे आश्चिरे चकित हैं आज ये कमपनी अपने 80 से ज़्यादा प्रोडक्ट्स, 40 लाग से ज़्यादा डिस्ट्रिबूटर्स, 50 से ज़्यादा ब्रैंच आफिस और 3000 से ज़्यादा डिस्ट्रिबूशन सेंटर्स के साथ तेजी से आगे बढ़ रहा है इसके अलावा वेस्टीज में हर महीने लगबख 70 से 80 हजार नए डिस्ट्रिबूटर्स विश्वास के साथ ज़्ड रहे हैं बड़े गौरों की बात है कि विश्व भर में अपने बिसनस को फैलाने के उदेश से अभी दुबई और नेपाल में कदम रखा है वेस्टीज अब एक बहुदेश ये कमपनी बन गई है हमें उमीद है कि 2018 से पहले करीब 20 देशों में और 2024 तक लगबख 50 देशों में अपने व्यापार को फैला लेगी इस तरह वेस्टीज अन्य नेटवर्क मारकेटिंग कमपनियों के लिए एक आदर्श बन जाएगी इस कमपनी का अपना 75,000 वर्कफुट का मैनिफेक्चरिंग एरिया है जिसमें तीन फैक्ट्रियां, आरेंडी सेंटर और अपने प्रोडक्ट्स को बनाने के लिए स्टेट अप दी आर्ट फैसिलिटीज है आज इस कमपनी में एक हजार से अधिक लोग हर महीने एक लाग से ज़्यादा कमा रहे हैं और डेड़ हजार से अधिक लोगों ने कारें अचीव की है कार अचीव करने वालों में सत्तर से अधिक लोग दुनिया की बैतरीन लग्जरी कारें जैसे BMW, Benz, Audi, Valvo, Jaguar और Range Rover में गर्व से सवारी करते हैं Westridge ने वो आसाधारन कारे कर दिखाया जो भारत में नेटवर्क मारकेटिंग करने वाली किसी भी भारतिय या बहुदेशी कमपणी ने पिछले 20 सालों में नहीं किया किसी ने भी अपने डिस्ट्रिब्यूटर के सफलता के प्रचार में इतना योगदान नहीं किया जैसा कि इन्होंने एक कार बुक रिलीज की जिसमें कार जीतने वालों की फोटो उनकी कार के साथ छपी है जो उनके कामियाबी की कहानी वया करती है सिर्फ एक भारतिय कमपणी वेस्टीज ने इसे सार्थक किया क्या कारण है कि पिछले 20 सालों में किसी भी राष्ट्रिय या अंतराष्ट्रिय कमपणी ने वेस्टीज के जितनी सफलता नहीं प्राप्त की वेस्टीज ने ये कैसे किया नो जॉइनिंग फीस, नो रिनिवल, सामानी व्यक्ति के रोज इस्तमाल होने वाले अनेक प्रड़क्ट्स उधारन के तावर पर हेल्थ केर परसनल केर, कंस्यूमेबल्स, प्रीमिम स्किन केर, ओरल केर, ट्रूमेन प्रड़क्ट्स खास तार से पुरुशों के लिए महिलाओं के लिए कलर कास्मेटिक्स और एग्री केर, अच्छी क्वालिटी के प्रड़क्ट्स महंगे ही होते हैं, इस तथ्य को तोड़कर वर्ल्ड क्लास प्रड़क्ट्स को आम आदमी के खरीदने के किशमता के दाएरे में दिया बिजनस टार्गेट पूरा करने के लिए क्युमिलेटिव स्कीम जो की बहुत सरल है, इसके अलावा ओवरॉल वर्ल्ड बिजनस के रॉयल्टी का 40 प्रतिशत का लाग और संगठन के उच्छ अधिकारियों की अच्छी नियत के कारणों से ये महान सफलता संभव हो पाई है और वेस्टीस से जुड़े लोग भी सफलता प्राप्त कर रहे हैं। व्यापार करने के इस अध्भुत तरीके को जिसे आप देख रहे हैं, तमिन नाडु में सन 2009 में श्री आर एस राजन जी ने एक प्रबल बीज के रूप में शुरुवात की और सामानी व्यक्ति के प्रमाइस्ट जिंदगी को बदल दिया, यही नहीं उनकी आने वाली पीडी के भविश्य को ही बदल दिया। समाज में इस महान योगदान के लिए अमेरिका के वर्ल्ड तमिल युनिवर्सिटी ने सम्मानित करने के लिए श्री आर एस राजन जी को विश्व प्रसिद ड विश्टीज विश्यू विल